kamalnath की दो टूक, जिसे नहीं रहना पहले बता दे, बाद में धोखा मत देना, 2023 में ना हो कोई चूक। kamalnath ने ये बातें पीसीसी में हुई बैठक के दौरान कही। यकीनन इस तरह की बैठकें और बयान बीजेपी में देखने और सुनने को मिलते हैं, लेकिन अगले साल विधानसभा चुनाव होना है तो kamalnath ने जमीनी स्तर पर संगठन को खड़ा करने की कमान अपने हाथ में ले ली है। विधायक, जिलाध्यक्ष और प्रभारियों की बैठक में kamalnath ने यह तक कह दिया कि उन्हें पता है कि कौन-कौन नेता बीजेपी से मिला हुआ है। kamalnath ने जिला प्रभारियों को दो टूक कह दिया है कि जिसको प्रभारी नहीं रहना वो बता दे, लेकिन बाद में धोखा मत देना।
बिल्कुल मैंने बिल्कुल बिल्कुल मैंने कहा कि किसी के हित, किसी का हित मत सोचिए, हाँ, केवल कांग्रेस का हितों के लिए काम करिए।
ये तो ऐसा है, ये हर दल में इस प्रकार की समस्या है। कोई अगर जाना जो अति महत्वाकांक्षी होते हैं वो अलग अलग दलों में जाते आते रहते हैं।
kamalnath 2023 से पहले संगठन में बड़ा बदलाव भी करेंगे। इसके अलावा कई जिलाध्यक्षों की छुट्टी करने के भी संकेत kamalnath ने दिए हैं। उन्होंने अपने विधायकों को 2023 का चुनाव हल्के में नहीं लेने की सलाह भी दी। हालाँकि धोखे वाली बात पर बीजेपी kamalnath को घेर रही है।
शुरुआत कहाँ से करेंगे kamalnath जी हटाने की? स्वयं से करेंगे, क्योंकि अध्यक्ष के नाते, जो विपक्षी पार्टी के नेता प्रतिपक्ष के नाते कौन सक्रिय जनता के साथ संकट में सेवा के मामले में हो या मदद के मामले में हो या विपक्ष के राजनीतिक दल के नाते किसी भी सक्रियता के मामले में, कहीं नहीं, कभी नहीं, कतई नहीं। इसलिए kamalnath जी किसकी निष्क्रियता की बात कर रहे हो? आप स्वयं निष्क्रिय हो, आपके नेता प्रतिपक्ष निष्क्रिय हैं, आपके पदाधिकारी निष्क्रिय हैं। मैं तो सवाल पूछता हूं भाजपा की तरफ से कि आप हटाने की शुरुआत किससे शुरू करोगे?
कहावत है, दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है, और वर्तमान स्थिति में कांग्रेस पर यह कहावत सटीक भी बैठ रही है, क्योंकि कांग्रेस 2020 में हुए तख्ता पलट से सबक लिए बैठी है। ऐसे में kamalnath का डर भी वाजिब है। हालाँकि kamalnath की बातों का असर कांग्रेस नेताओं पर कितना पड़ेगा ये तो कहना मुश्किल है, लेकिन kamalnath के बयान से बीजेपी को फिर से बोलने का मौका जरूर मिल गया है।
नमस्कार, मैं हूँ शरद द्विवेदी और आज का हमारा मुद्दा है धोखा मत देना। जो खबरें बैठक से आईं उनमें ये दावा किया गया कि kamalnath जी ने कुछ इस तरह से अपने मनोभाव को व्यक्त किया, और दूसरी तरफ जब इस संदर्भ में हमारी पार्टी के लीडर्स से बात हुई तो उनका कहना था कि kamalnath जी का एक्सप्रेशन कुछ इस तरह था जिसका भाव आप देख सकते हैं, अपने अपने तरीके से निहितार्थ निकाल सकते हैं। उनका भाव कुछ इस तरह का था कि अगर किसी की कोई चुनौती हो, पारिवारिक हो या किसी भी प्रकार की स्वास्थ्यगत या कोई और कठिनाई हो, तो वो अभी ये बता दे कि वो ये चुनावी दायित्व और ये पार्टी के गंभीर दायित्व को उठाने में सक्षम नहीं है, तो हम पहले से ही अवेयर हो जाएंगे और उसके लिए एक बेहतर विकल्प की तलाश भी हम कर लेंगे कि भाई आप व्यस्त हैं, आप नहीं कर पा रहे हैं, तो हम इसको देख लेंगे। तो ये दो व्यू हैं। आप ये कह सकते हैं, अगर इसका हम इन्फ्रेंस, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं कि थोड़ा सा अगर हम कुछ अधिक सीमा लेकर निकालें, तो मर्यादित तरीके से उन्होंने ये ज़रूर कहा है कि गलत बयानी कोई ना करे, कोई ये ना कहे कि साहब हम इस कारण ये नहीं कर पा रहे, आप पहले बता दीजिए हमको, हमें कोई समस्या नहीं है, हम आपकी जो भी चुनौती होगी हम उसको रिस्पेक्ट करके आपको कह देंगे आप ठीक है, आप मत करिए। फिर आपका विकल्प है, आप, आप दुनिया सभी की है साहब, आप भी और हम भी जानते हैं जब परिवार में माफ़ कीजिएगा अलगौजी हो जाती है, अलगाव हो जाता है, तो पार्टी या इसकी तो कोई बात ही नहीं है। लेकिन ये बड़ी भावनात्मक बात kamalnath जी ने बैठक में कही है। वो एक ऐसे लीडर के तौर पर बैठक में नजर आए हैं जो मन की गहरी भावना से, करीब 50 मिनट का उनका भाषण जो हमें सूत्रों से पता चला है, 50 मिनट के इस भाषण में वो धारा प्रवाह निरंतर वो ये बोले हैं और हर नेता और वहाँ उपस्थित वरिष्ठ कार्यकर्ता की आंख में आंख डालकर वो ये बोले हैं कि आप अपने पार्टी धर्म का पूरी ईमानदारी से निर्वाह करें। ये जिसको कहा जाता है कि वक्त की मांग है और आप पूरे ईमानदारी से अपने दायित्वों का निर्वाह करें, जिससे 2023 में हम एक मजबूत चुनौती भारतीय जनता पार्टी के सामने रख सकें और सकारात्मक नतीजों के लिए पूरी पार्टी को तैयार कर सकें। जाहिर है उनके इस कथन के पीछे अतीत की कड़वी स्मृतियां हैं जो न सिर्फ उनका बल्कि हर कांग्रेसी का पीछा करती हैं कि जब वो पीछे मुड़कर देखता है तो ये पाता है कि चुनौतियां उसके अपने घर से ही रही हैं और जो भी कारण रहा हो, मतभेद रहे हों, एकता ना रही हो, कुछ और मुद्दे रहे हों, लेकिन उसकी वजह से कांग्रेस ने एक बड़ी कीमत 2018 में सरकार बनने के बाद भी सरकार गिराकर चुकाई है। तो आज ये जो kamalnath जी की एक भावुक और पार्टी कार्यकर्ताओं के मन तक पहुंचने वाली अपील की कोशिश है, इस पर हम बात करेंगे। जो मेहमान हमारे साथ हैं उनसे मिल लीजिए। मेरे साथ भोपाल स्टूडियो में है अजय सिंह यादव जी, उपाध्यक्ष हैं कांग्रेस के मीडिया विभाग के। बहुत स्वागत करता हूं अजय जी आपका। आशीष अग्रवाल जी हैं ग्वालियर से, युवा नेता बीजेपी के प्रवक्ता, उनका मैं बहुत स्वागत करता हूं।
और जय नागड़ा जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक, खंडवा से हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनका भी मैं बहुत स्वागत करता हूँ। आशीष जी को देख लीजिएगा, आवाज़ उन तक पहुँच रही है ठीक से प्रॉपरली। जय जी, पहली टिप्पणी आपकी, किस तरह से आप देखते हैं kamalnath जी ने जो बात कही है, आ, उन्होंने जो बात कही है उसके दो सिरे हैं। आ, जो हमारी रिपोर्ट कह रही है वो ये दावा कर रही है कि उन्होंने कहा धोखा मत दीजिएगा, और पार्टी के अंदर खाने की खबर यह है कि उन्होंने इस तरह से कुछ एक्सप्रेशन रखा है कि आप कोई आपकी मजबूरी हो तो वो पहले बता दीजिए, बाद में हमें सुनने को ये ना मिले कि इस कारण से हम ऐसा नहीं कर पाए, ये अच्छा नहीं लगेगा। जी, किस तरह देखते हैं आप?
चलिए जी, जहाँ तक हम kamalnath जी का अभी तक का जो पूरा उनकी कार्यशैली देखते हैं, वो बहुत साफगोई के साथ अपनी बात करते हैं और उनकी बात जो कहते हैं वो कभी गोलमोल बात नहीं करते हैं कि जिसके अलग अलग अर्थ निकाले जाए। ये बहुत उन्होंने स्पष्ट कह दिया है और अपना स्पष्ट कहने का नुकसान भी वो पहले उठा चुके हैं और उसमें वो कहीं कहीं कॉम्प्रोमाइज के मूड में नहीं दिखते।
हम्म।
जहां तक आप ये जो आप बात कर रहे हैं कि एक तो हो गया कि आप क्या बीजेपी में जाना चाहते हैं या कहीं महत्वाकांक्षा है तो अभी तय कर लीजिए, या फिर आप चुनाव लड़ने वाले हैं या नहीं लड़ने वाले हैं, जैसा कि अभी पिछले खंडवा के संसदीय चुनाव में हुआ कि कांग्रेस के एक बड़े नेता ने एंड वक्त पे अपना पीछे हो गया। तो मुझे लगता है कि इस समय kamalnath जी पूरे कमिटमेंट के साथ एक प्रतिबद्ध लोगों की एक टीम चाहते हैं जो पूरी ताकत के साथ में सारे इफ और बट अलग रख करके चुनाव के मैदान में उतरे और वो ठोस तैयारी कर सके, ताकि एक बार जब आगे बढ़ जाए तो पीछे हटने की कोई स्थिति ना बने। मुझे लगता है कि इसमें उनकी स्पष्टवादिता कांग्रेस के लिए फायदेमंद भी हो सकती है और जो थोड़ा बहुत नुकसान होता है वो उनका कहना है कि ये पहले हो जाए ताकि बाद में ये दिक्कतें ना हो। तो मुझे लगता है ठीक है, कांग्रेस की अपनी कार्यशैली है, kamalnath जी की अपनी कार्यशैली है।
हम्म। हम्म बिल्कुल ठीक है, आपने अपनी अपनी कार्यशैली है और kamalnath जी नफ़ा नुकसान की बहुत परवाह बोलते समय कम से कम नहीं रखते हैं, क्योंकि उनकी एक क्लैरिटी रहती है दिमाग में कि मुझे ये बात कहनी है।
जी।
और अनुभव और राजनीतिक जीवन के वो उस पड़ाव पर हैं कि जहां उनके लिए शायद ये चीज़ें कि मैं फिर पीछे मुड़कर देखूं मैंने क्या कहा क्या नहीं कहा, इसमें भी शायद उनका बहुत विश्वास नहीं है। बहरहाल आशीष जी, आप किस तरह देखते हैं बीते तीन चार महीनों से अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो kamalnath जी, kamalnath जी, kamalnath जी, आ, सारा निशाना केंद्र बिंदु कांग्रेस में अगर कोई है नेता तो वो PCC Chief, पूर्व मुख्यमंत्री, पूर्व केंद्रीय मंत्री kamalnath हैं। अभी भी इन kamalnath पर क्या कहेगी बीजेपी? जी।
देखिए, एक तो kamalnath जी में ऐसा कुछ है नहीं कि उनको निशाने पे रखा जाए।
हम्म
पंद्रह महीने में उनकी असलियत जनता के सामने आ गई है, पर कांग्रेस ने ही उनको यहाँ पर सिरमौर बना रखा है।
हम्म।
नेता प्रतिपक्ष भी वही है, अध्यक्ष भी वही है, और उसके अलावा जब कोई दिखता ही नहीं है तो निश्चित ही प्रहार भी उन्हीं पर होंगे।
नेता प्रतिपक्ष तो अब नहीं है। जी जी
पर विडंबना ये देखिए आप आदरणीय शरद जी कि आज आप आप विडंबना ये देखिए, ठीक है नेता प्रतिपक्ष उन्होंने गोविंद सिंह जी को बना दिया, पर आज भी नेता प्रतिपक्ष के रूप में सारे निर्णय वही लेते हैं और गोविंद सिंह जी बेचारे कुछ नहीं कर पाते हैं।
जी जी जी। हम्म हम्म
विषय सिर्फ इतना है कि देखिए आज विडंबना ऐसी है कि जो कांग्रेस पूरे भारत को जोड़ने के लिए यात्रा निकाल रही है, उसको अपनी मध्य प्रदेश की यूनिट में ही टूटन नजर आती है। तो जो कांग्रेस अपने आप को नहीं जोड़ पा रही वो पूरे भारत को क्या जोड़ेगी?
हम्म
या फिर ये भारत जोड़ो के एक नकाब के अंदर वो कांग्रेस को जोड़ने का सफल प्रयास कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं से इधर उधर झांकने लगता है। kamalnath जी के आज पूरे आप भाषण को सुने तो उसमें सिर्फ नकारात्मकता थी, उसमें सिर्फ अविश्वास था, उसमें एकता तो कहीं थी नहीं। अविश्वास भी ऐसा कि उनको बोलना पड़ा कि धोखा मत दो, अविश्वास भी ऐसा कि उनको बोलना पड़ा कि मैं जानता हूं कि भाजपा से कौन कौन मिला है। क्या इस स्तर का संगठनात्मक भाषण होता है? तो मुझे लगता है कि ये kamalnath जी की शैली कांग्रेसियों को ही मुबारक हो। दूसरी बात, kamalnath जी की आज एक मानसिकता और नजर आई उनके बयान से, जिसमें उन्होंने कहा कि किसी का हित मत देखिए, बस कांग्रेस का हित देखिए। अरे जो लोग जनता का हित इग्नोर करके सिर्फ कांग्रेस का हित देखने की बात करते हैं, वो जनता के भी कहां से सगे होंगे? और यही मूल कारण है कि जनता भारतीय जनता पार्टी को वोट देती है।
हम्म।
आज भी देखिए इस देश में अतिवृष्टि के कारण जहां जहां समस्या रही, आप एक कांग्रेस का नेता बता दीजिए वो कहीं पर खड़ा नजर आया हो। और पंद्रह महीने की जब सरकार थी तो तब भी खड़े नजर नहीं आते, तब भी शिवराज जी दिखते थे और भारतीय जनता पार्टी के नेता दिखते थे। तो ये सिर्फ एक बंद कमरे में निराशाजनक नकारात्मक भाषण देने से पार्टियां नहीं जीवित होती हैं, पार्टियां जीवित होती हैं जनता की बात करने से, जमीन पर उतरने से। और इस तरह की नकारात्मकता से कांग्रेस को kamalnath जी और गर्त में ले जाएंगे, मुझे पूरा विश्वास है।
चलिए, तो बीजेपी ने अपने अदम्य आशावाद को, kamalnath जी के प्रति जो उनका आशावाद है उसको उन्होंने पूरी ताकत से व्यक्त कर दिया है। अजय जी, निश्चित तौर पर kamalnath जी जब पीछे मुड़ते होंगे तो बहुत सारी कड़वी स्मृतियां उनका पीछा करती होंगी। हालांकि वो बहुत पीछे मुड़ के देखने में भरोसा नहीं करते हैं, लेकिन जिस तरह वो दो टूक कहते हैं, जैसा जय जी कह रहे थे कि वो इसकी भी परवाह नहीं करते कि, क्योंकि ये हमने भी उनको देखा है कि वो जो भी बोलते हैं बहुत सोच समझ के बोलते हैं, इसीलिए कभी अपने कहे से वो पीछे भी नहीं हटते हैं। हमने उनसे कई बार उनके स्टेटमेंट्स को लेकर पूछा कि आपको क्या, आप इसे बोले जो मैंने कहा मैं उस पर कायम हूँ।
आप उसका जो भी अर्थ है देखें, मेरे लिए ये अर्थ है। बहरहाल आप क्या कहेंगे ओवरऑल जो मीटिंग रही है गुरुवार की और बड़ी महत्वपूर्ण मीटिंग रही है, बड़ी माइलस्टोन मीटिंग रही है। जी।
देखिए शरद जी, आज मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी कार्यालय में प्रदेश अध्यक्ष kamalnath जी द्वारा एक महत्वपूर्ण बैठक बुलाई गई और इस महत्वपूर्ण बैठक का महत्व आप इससे समझ सकते हैं कि मिशन 2023 के लिए कांग्रेस पार्टी ने अपना रोड मैप तैयार किया है। आज मैं भारतीय जनता पार्टी के झूठ फरेब की बाद में बात करूंगा, लेकिन आज कांग्रेस के कार्यकर्ता और हमारे जो नेता हैं उनके माध्यम से kamalnath जी ने वो रणनीति बनाई है जो मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी को 2023 का चुनाव भी जिताएगी और 2023 में मध्य प्रदेश की जनता का आशीर्वाद भी कांग्रेस पार्टी को मिलेगा। संगठन के लिहाज से हमने बहुत सारे परिवर्तन किए हैं, जैसे नए सिरे से प्रभारी बनाए गए, सह प्रभारी बनाए गए, प्रभारियों को दायित्व दिए गए, मंडलम सेक्टर स्तर तक किस तरह से कमेटियों को छोटा किया जाए और कोई भी कार्यकर्ता या कमेटी कागजों पे ना होकर जमीन पर होगी। सेक्टर इतने छोटे होंगे जो कार्यकर्ताओं के लिए पहुंचना आसान होगा। एक ब्लॉक में डेढ़ सौ बूथ संपर्क करना मुश्किल होता है। सेक्टर बनाए जा रहे हैं 25 बूथ के, मंडल बनाए जा रहे हैं पंद्रह बूथ के, जहां तक कार्यकर्ता पहुंच सकता है। और प्रत्येक बूथ कमेटियों की रणनीति पीसीसी कार्यालय को भेजी जाएगी, जिनकी मॉनिटरिंग की जाएगी। हम फिजिकल वेरिफिकेशन करेंगे और कार्यकर्ताओं तक अपनी बात पहुंचाएंगे। साथ ही संगठन में जो नियुक्तियां होंगी, जिलों में समन्वय समितियां किस तरह से बनाई जाएंगी ताकि जिले के तमाम निर्णय जिले के वरिष्ठ नेताओं की समन्वय समिति में बने। साथ ही संगठन में जो लोग काम कर रहे हैं और वो चुनाव के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, तो ऐसे जिलाध्यक्षों ने स्वेच्छा से चाहा है कि उन्हें इस कार्यभार से मुक्ति दी जाए, तो उन मामलों पे भी चर्चा हुई और बहुत सारे ऐसे निर्णय लिए गए जो कि पार्टी की रणनीति के हिसाब से खोले नहीं जा सकते हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी पूरी तरह पॉजिटिव होकर चुनावी मैदान में उतरी है। अब आशीष जी कह रहे हैं नकारात्मक भाषण, हमारी मीटिंग का भाषण आपने कहाँ से सुन लिया आशीष जी? किसी भी तरह का सिर पैर होना चाहिए किसी बात का। आप कह रहे हैं कि आप तो हमें कांग्रेस नेता नहीं दिखे, आपको kamalnath जी नहीं दिखे धार में जब डैम ढहरा था, बीस हजार लोग सड़कों पे थे, kamalnath जी उनके बीच में थे।
उन, उनका इशारा अभी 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 बारिश बारिश के बाद की जो स्थिति है।
आरिफ मसूद जी भोपाल में, पीसी शर्मा जी भोपाल में, जब आपकी पूरी पार्टी अमित शाह जी की सेवा में लगी थी, एक मंत्री सड़कों पे नहीं उतरा, 24 घंटे भोपाल में बिजली नहीं रही, उस समय कांग्रेस के नेता जनता के बीच में थे। आपको जितने भी विजुअल्स फोटो चाहिए हो सारे उपलब्ध करवा देंगे।
लेकिन महत्वपूर्ण ये है, देश के सबसे वरिष्ठतम नेता kamalnath जी, जिनकी रणनीति का भाजपा खौफ खाती है, छिंदवाड़ा की नगर निगम, सातों विधायक, हमारे सांसद, जिला पंचायत, सब कांग्रेस के, तो kamalnath जी की वो रणनीति है जिससे भाजपा डरती है, इसलिए उन्हें नेता प्रतिपक्ष भी kamalnath जी दिखे हैं। गोविंद सिंह जी के कौन से निर्णय kamalnath जी ने ले लिए? जब से गोविंद सिंह जी बने विधानसभा का सत्र तो आपने बुलाया भी नहीं है अभी तक। इसलिए ये बेसिर पैर की बातें हैं, आप जैसे व्यक्ति को जिम्मेदार बात करना चाहिए जिसका कोई अर्थ हो।
चलिए
कांग्रेस पार्टी अपने मिशन पर निकल पड़ी है और हमारी सफलता निश्चित है।
जय जी, ब, ब, मैं इस पर आशीष जी की प्रतिक्रिया तो लूंगा ही, लेकिन अरसे बाद तो मैं ज़रूर कहूँगा, इसमें संकोच नहीं करूँगा कि कांग्रेस की तरफ से उसके संगठनात्मक मुद्दों और निर्णयों पर आ, कुछ नई बातें बड़ी मजबूती से यहाँ सुनने को मिली हैं। आ, और ये मुझे फिर बीजेपी की याद ही दिला रहा था कि जिस तरह बीजेपी की संगठनात्मक बैठकों में एक एक बिंदु पर विचार करके निर्णय लिया जाता है, मुझे कहने में ये भी संकोच नहीं है क्योंकि kamalnath जी हमेशा कहते हैं कि हमारी टक्कर बीजेपी से नहीं उसके मजबूत संगठन से है, तो कहीं ना कहीं वो एक उसके मुकाबले अपने संगठन को उसी की शैली में खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। कांग्रेस भले ही इसको ना माने, लेकिन वो जिस तरह से सेक्टर, बूथ, डिवीजन, कार्यकर्ताओं की तैनाती, कार्यकर्ताओं के महत्व को समझना, यानी होमवर्क कांग्रेस अच्छा करने की कोशिश कर रही है। अब होमवर्क अभी तक बैठक में सुनने में बहुत अच्छा है, ये जितना अच्छा ज़मीन पर उतर जाएगा शायद उतने बेहतर नतीजे देगा, और यही कांग्रेस की चुनौती है। क्या कहेंगे आप?
और निश्चित रूप से ये तो हम लगातार पिछले कई हम डिबेट में भी ये चीजों को बात कर चुके हैं कि kamalnath जी लगातार सक्रिय हैं। और एक बात सबसे बड़ी स्पष्ट है कि इसके पहले मध्य प्रदेश में चार पांच नेता हुआ करते थे और कांग्रेस हमेशा खेमों में बटी दिखती थी। पिछले लंबे समय से इसको लेकर के कोई विवाद नहीं है कि सारे निर्णय, सारी चीजें kamalnath जी पे केंद्रित हो गई। तो सबसे पहले तो कांग्रेस ने इस एक बड़ी जो आपस की जो अंतर्द्वंद्व थे उससे उभर गई है। कहीं ना दिग्विजय सिंह जी अलग दिख रहे हैं, ना kamalnath जी अलग, ना कोई तीसरा कोई और नेता। तो कुल मिलाकर के सारी भूमिका kamalnath जी कर रहे हैं। तो एक तो एक महत्वपूर्ण बात यह है, लगातार सक्रियता है। और ये बात भी सही है कि ये सक्रियता जब तक फील्ड में नहीं आएगी तब तक ये सारी कसरत बेमानी हो जाएगी, क्योंकि ये तब जिला स्तर के इकाइयां और आपके पंचायत स्तर तक इनका पूरा संगठनात्मक ढांचा नहीं खड़ा होगा तब तक ये सारी दिक्कतें होंगी। और ये यदि इंप्लीमेंट कर लेते हैं तो निश्चित रूप से कांग्रेस के लिए, क्योंकि बड़ा फर्क नहीं है कांग्रेस और बीजेपी के वोट मतों में।
हम्म हम्म
तो थोड़ा सा यदि प्रयास से भी यहाँ पर सरकार बदल सकती है, इसमें कोई दो राय नहीं।
आशीष जी, कांग्रेस जिस तरह से अपनी बैठकों में अपनी संगठनात्मक गतिविधियों को विस्तार दे रही है, आ, ये कांग्रेस के लिए एक अच्छा संकेत हो सकता है। बीजेपी जानती है कि उसकी ताकत क्या है और उसकी ताकत है उसका मजबूत संगठन और कार्यकर्ता, और अब उसके साथ एक ट्रिपल इंजन का नारा भी जुड़ा है, यानी अब केंद्र में भी उसके जो चुनाव के माहिर रणनीतिकार नेता हैं, जिनमें अमित शाह जी का नाम सबसे पहले आता है, वो भी अपने पूरे सपोर्ट के साथ और जहाँ जहाँ, क्योंकि रिपोर्ट उनके पास भी पूरी होती है, जैसा kamalnath जी के साथ दावा रहता है कि सर्वे है, अमित जी के पास और आला नेता जो हैं उनके पास पूरी रिपोर्ट रहती है राज्यों की, तो ये भी एक आपकी ताकत है। बहरहाल आप कांग्रेस के इस कदम को कैसे देखते हैं कि वो काफ़ी हद तक बीजेपी की शैली को, मैं ये नहीं कहूँगा कॉपी कर रही है, लेकिन उससे काफ़ी सीख कर उसी शैली में संगठनात्मक गतिविधियों को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही है। जी आशीष जी।
देखिए, अगर कांग्रेस ने जरा सी भी सीख भारतीय जनता पार्टी की शैली से ली होती तो इतने समय से अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद को सिर्फ एक जो नहीं चाहती हैं उस पद को संभालना, आदरणीय श्रीमती सोनिया गांधी जी को देके रखते क्या? कोई नया कार्यकर्ता लेकर आते जो जमीन से जुड़ा हुआ है, जो गांधी परिवार या नेहरू परिवार से नहीं जुड़ा हुआ है, तब तो बात होती। दूसरी बात, जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी में पीढ़ी परिवर्तन हुआ, नया कार्यकर्ता आया, नए नेता आए, आपको कौन सी कांग्रेस में ऐसा नजर आते हैं जहां पर आए तो वहां पर कांग्रेस ही समाप्त हो गई? और जहां तक ये जो मंडल तक और बूथ तक अपनी समितियां बनाने की बात है, तो ये पीढ़ियों का सफर पलों में तय करने वाली बात है। भारतीय जनता पार्टी जिसमें पीढ़ियां खप गई इन संगठन की व्यवस्थाओं को लाने में, आज kamalnath जी मात्र एक साल में एक ऐसे सेनापति के रूप में उन चीजों को स्थापित करना चाहते हैं जिसको अपनी सेना पर ही विश्वास नहीं है। अरे kamalnath जी ऐसी सेना को लीड करते हैं जिन्होंने राष्ट्रपति चुनाव में लगभग पंद्रह लोगों ने kamalnath जी के और उनकी पार्टी के फेवर में ही वोट नहीं किया था। तो जिस सेनापति को स्वयं अपनी सेना पर विश्वास ना हो और उसके पर्याप्त प्रमाण हो, वो कभी युद्ध जीतती नहीं है। अजय भाई कह रहे थे कि आप इनका भाषण मैंने कहां से सुना? अरे मैंने तो दिन में बंसल न्यूज का चैनल देखा जिसमें उस भाषण का एक चंक था, आपने नहीं सुना हो तो आप सुन लीजिएगा। उस भाषण में पर्याप्त प्रमाण थे कि उसमें कोई मोटिवेशन नहीं था, उसमें उसमें कोई मोटिवेशन नहीं था।
भाषण का चंक नहीं था आशीष जी, वो उनकी पत्रकारों से चर्चा थी। आप कंफ्यूज हो गए आशीष जी, वो भाषण का अंश नहीं था, भाषण का अंश नहीं था वो।
सुनिए ना, सुनिए ना, मैं जो बता रहा हूं वो
मैं आपका डाउट क्लियर कर रहा हूँ, भाषण का
जी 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 आपकी बात आ रहा हूँ
भाषण, मैं जो बता रहा
अंश नहीं था वो।
मैं मैं आता हूँ आपकी तरफ।
हूं वो वो सुनिए ना,
जी।
हाँ।
मैं आपको कमल
हम्म।
जी।
Kamalnath जी ने जो कहा वो ऑन रिकॉर्ड मीडिया चैनलों पर उपलब्ध है और आप उसके पर्याप्त प्रमाण देख सकते हैं। इसलिए आप kamalnath जी को डिफेंड ना करते हुए कोई दूसरा रास्ता निकालें, उसके दूसरे भावार्थ तलाशें। बाकी जनता जानती है ये कैसे स्थापित होता है।
अजय जी।
देखिए आशीष जी, मैं आपसे पहले भी कह चुका हूं कि इस तरह की व्यर्थ की बात का कोई अर्थ नहीं होता है। Kamalnath जी ने मीटिंग के पहले और बाद में पत्रकारों से चर्चा करी, जिसको आप भाषण का आशीष जी, आशीष जी, आशीष जी
Kamalnath जी ने नहीं कहा क्या धोखा नहीं दें, Kamalnath जी ने नहीं कहा क्या कि कौन-कौन भाजपा से मिला है, आप बताइए ना।
नहीं, बिल्कुल नहीं कहा, गलत, बिल्कुल गलत जानकारी है आपके पास आशीष जी, गलत जानकारी है आपके पास।
Kamalnath जी ने नहीं कहा क्या कौन-कौन भाजपा से मिला है, ऑन रिकॉर्ड है kamalnath.
मैं आपको जिम्मेदार, बिल्कुल ऑन रिकॉर्ड नहीं है, प्रमाण दे दीजिए, कहाँ है रिकॉर्ड, कहाँ है रिकॉर्ड, दे दीजिए प्रमाण, बिल्कुल प्रमाण दे दीजिए, कहाँ है, कहाँ है रिकॉर्ड आशीष जी, कहाँ है रिकॉर्ड?
अरे आप देखिए, अब तो जानकारी को मैं और एक्सटेंड करता हूं। यहां तो आज भी ये पूरे दिन मीडिया में चलता रहा कि Kamalnath जी ने जो प्रेस ब्रीफिंग की वो उनके मीडिया समन्वयक को भी नहीं पता।
आपने आपने अपने कानों से सुना Kamalnath जी का ऐसा कोई बयान?
तो जो Kamalnath जी अपने मीडिया समन्वयक से
आपने ऑन रिकॉर्ड अपने कानों से सुना?
चलिए चलिए चलिए
समन्वय नहीं बिठा पा रहे हो,
ये ये आप एक मिथ्या
चलिए। अच्छा,
वो पूरे
बात कर रहे हैं,
ये ये बताइए, ये बताइए
मध्यप्रदेश की जनता से कहां से समन्वय
ये आप
अजय जी,
बिठाएंगे?
गलत मिथ्या बयान कर रहे हैं, भाजपा की परंपरा निभा रहे हैं, झूठ की श्रृंखला बना रहे हैं।
अजय जी, अजय जी,
ये नहीं हुआ है, झूठ परंपरा है आपकी।
अजय जी, ये क्रॉस वोटिंग को तो आप मानेंगे, क्रॉस वोटिंग तो हुई थी।
Kamalnath जी को अपने नेताओं पर विश्वास नहीं है, इसीलिए वो कह रहे हैं कि धोखा मत देना और कौन-कौन भाजपा से मिला ये उनको मालूम है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को अपना घर संभालना चाहिए। आशीष जी जिस ग्वालियर में बैठे हैं, मैं वहीं से उदाहरण देता हूं। तीन दिन पहले एक लेटर आता है मीडिया में, सिंधिया समर्थक चार लोगों को गुटबाजी के साथ पद दिया जाए।
पंद्रह विधायकों को तो संभाले जिन्होंने राष्ट्रपति पद के प्रत्याशी को वोट नहीं दिया।
आशीष जी, आशीष जी, मैं झूठ बोल रहा हूं क्या? ऐसा पत्र नहीं था कि सिंधिया गुट के ये चार नेताओं को संगठन में पद दे दिए जाएं। तो कौन सा संगठन, कौन सी पार्टी, ये सब भारतीय जनता पार्टी में अब किससे कहानी हो गई। जिस तरह से डबरा में इमरती देवी ने कांग्रेस के नेता को जितवा दिया, नरोत्तम मिश्रा जी के प्रत्याशी को हरवा दिया, तो भारतीय जनता पार्टी में अब ये केवल जुमले बन के रह गए।
चलिए
कांग्रेस पार्टी आपसे नहीं सीख रही है, हम नए नवाचार कर रहे हैं, बाल कांग्रेस हम लाए हैं, आपके पास ऐसा कोई प्लान नहीं है। मध्य प्रदेश में हमारे चौंतीस प्रकोष्ठ काम कर रहे हैं, हमारे पास केश शिल्पी जैसे प्रकोष्ठ जिनको आपने कभी सोचा नहीं, कभी महत्व नहीं दिया, ऐसे लोगों को कांग्रेस पार्टी आगे लाई है। तो कांग्रेस पार्टी आपसे सीख नहीं रही है, आपकी रणनीति को ध्वस्त कर रही है और मध्य प्रदेश की जनता हमारे साथ है।
जी, चलिए। जय जी, एक बड़ी पुरानी कहानी है दो युवाओं की जो सन्यासी हैं और उन, उनको ये कहा गया है कि आप स्त्रियों से दूर रहें। उनमें से एक सन्यासी उफनती नदी से एक माँ जो युवा है उसको नदी पार कराता है अपनी पीठ पर बिठाकर, दूसरा बार बार कहता है बहुत गलत कर रहे हो, छूना नहीं, हमारे गुरुजी ने कहा नहीं छूना।
दूर रहना स्त्री से। और अंत में जब दोनों नदी पार कराने के बाद चलते हैं तो वो फिर वही बात दोहराता है कि आज मैं तुम्हारे मन की मलिनता समझ गया। तो वो संन्यासी कहता है कि मैं तो उस स्त्री को किनारे छोड़ आया, तुम्हारी पीठ पर अभी भी लदी है। स्मृतियां बहुत परेशान करती हैं। कांग्रेस को भी अपने उस कड़वे अनुभव से निकलना होगा कि आज की बैठक में भी उसकी छाया तो नजर आई है कि आप उस पुराने अतीत को और जो बात आशीष जी ने कही वो भी एक फैक्ट के तौर पे दर्ज है। कांग्रेस भले ही डिनाई करे और हम ये भी नहीं कहते कि वो गलत कह रही है, लेकिन क्रॉस वोटिंग तो हुई है, यानी पार्टी में एक धड़ा अभी भी है जो जिधर दम उधर हम वाली एक शैली को लेकर आगे बढ़ने की मंशा रखता है और ऐसा होता आया है। परिस्थितियां किसी भी पार्टी की हों, ये चीज़ें हमने देखी। ऐसे में कांग्रेस को इस पीड़ा से निकलना भी क्या आपको लगता है बहुत ज़रूरी होगा? हर बैठक में कहीं इसकी छाया उन लोगों पर भी असर डालती है जो कहीं ना कहीं इसको लेकर एक मनोवैज्ञानिक चिंता से घिर जाते हैं।
निश्चित रूप से ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं कांग्रेस अभी भी थोड़ा डिफेंसिव मोड में है और अपना घर बचाने के लिए पहले कोशिश कर रही है। उसको अब थोड़ा सा आक्रामक होना पड़ेगा। जैसे बीजेपी की यदि हम शैली देखें तो जब वो दो सीटें थी तब भी वो बहुत आक्रामक हुआ करती थी। कांग्रेस में वो आक्रामकता की कमी हमेशा महसूस की। और मुझे लगता है कि आज जो kamalnath जी ने अपने कार्यकर्ताओं से कहा है, एक शेर है, पहले तो अपने दिल की रजा जान जाइए, फिर जो निगाहें यार कहे मान जाइए। कहीं ना कहीं कार्यकर्ता का जो असमंजस है वो वो खुद कंफ्यूज है कि कहाँ जाना है, तो वो चाह रहे हैं कि कार्यकर्ता पहले स्पष्ट हो जाए, उसके बाद फिर वो जो पार्टी के नेता जैसा उनको आदेश करे उसके साथ आगे बढ़े।
हम्म हम्म। जी। बिल्कुल ठीक कहा आपने। और कांग्रेस को पुरानी इन चीज़ों को तो जहन से निकालना होगा, क्योंकि ये बिल्कुल आपने ठीक बात कही कि बीजेपी अपने उस समय भी बहुत एग्रेसिव थी और बहुत आक्रामक होकर वो आगे बढ़ती थी। और क्रिकेट में भी हमने देखा है कि कई बार आप जब ये भूल जाते हैं कि आपके कितने विकेट हो चुके हैं और आप बहुत एग्रेशन के साथ बैटिंग करना शुरू करते हैं, हार्दिक पंड्या की तरह जो उन्होंने अब फिर एशिया कप है और संडे को, इसी संडे को पाकिस्तान के साथ मुकाबला है, यादगार होता है। और उस उस मैच में भी पाकिस्तान के खिलाफ वो वर्ल्ड कप ही था और उस मैच में हार्दिक पंड्या थे जो एक छोर संभाल कर सेंचुरी के नज़दीक या जितना मुझे याद है शायद सेंचुरी भी बना गए थे और बहुत ही एग्रेसिव बैटिंग की थी। लेकिन क्या कांग्रेस वो एग्रेसिव बैटिंग कर पाएगी? क्योंकि उसके लिए आपको स्कोर बोर्ड की तरफ देखना छोड़ना होगा। स्कोर बोर्ड यानी कौन गया, कौन जाने वाला है, कौन आने वाला है, क्या होगा नतीजा।
जो इसमें उलझेगा, और ऐसा ही नहीं कि ये कांग्रेस का सच है, बीजेपी का भी यही सच है, उसको नहीं देखना होगा कि उत्तर प्रदेश में क्या नतीजे रहे, हम 2018 में हमारा नतीजा क्या था, इसके पहले हम कितनी बार जीते हैं, उसको उस दिन सिर्फ खेलना होगा। यानी चुनाव के पहले का ये जो एक साल है, आप दोनों को सिर्फ अपनी लयबद्ध बल्लेबाजी पर ध्यान देना होगा और जो जितनी लयबद्ध बल्लेबाजी करेगा, स्कोर बोर्ड की तरफ देखे, बिना खींचे बिना चिल्लाए अपने स्ट्राइकर की तरफ देखे, निश्चित तौर पर वो टीम धोनी की तरह हमेशा आगे बढ़ती है। तो देखते हैं कैप्टन कूल किसके पास हैं, और जिसके पास होंगे वो पार्टी बड़ी ताकत से आगे बढ़ेगी। दावा तो दोनों पार्टी का है कि उनके पास ही है कैप्टन कूल। बहुत शुक्रिया आशीष जी, बहुत शुक्रिया अजय जी, बहुत धन्यवाद जय जी। आगे देखिए छत्तीसगढ़ आज का मुद्दा में भाषा पर जुबानी जंग। नमस्कार।